Hi viewers, welcome to my YouTube channel. आज हम गेट के क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। गेट 2010 में क्वेश्चन आया हुआ है। पहला क्वेश्चन है, the point group of C L F three molecule and its corresponding number of irreducible representations are respectively. तो सबसे पहले क्या पूछा है इसने कि नंबर ऑफ इरिड्यूसिबल कितने होंगे और दूसरा पॉइंट ग्रुप क्या होगा। तो पॉइंट ग्रुप निकालने के लिए सबसे पहले अपने को स्ट्रक्चर पता होनी चाहिए। तो सबसे पहले C L F three molecule, molecule की सबसे पहले स्ट्रक्चर अपने को पता करनी है। स्ट्रक्चर पता करने के लिए सबसे पहले अपने को इसका हाइब्रिडाइजेशन देखना है। तो हाइब्रिडाइजेशन अपन ने एक वीडियो में पढ़ा था जिसमें देखिए हाइब्रिडाइजेशन निकालने के लिए सबसे पहले सेंट्रल एटम के अंदर जो भी वैलेंस सेल होता है उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो तो सेवन प्लस सिंगल बॉन्डेड जो एटम्स होते हैं सेंट्रल एटम के साथ में वो तो थ्री हो गए फ्लोरीन और प्लस चार्ज, तो चार्ज इसके ऊपर ज़ीरो है डिवाइडेड बाई टू, तो क्या हो गया ten divided by two equals to five. Means इसका जो हाइब्रिडाइजेशन आएगा वो आएगा एस पी थ्री डी। और एस पी थ्री डी के अंदर जो स्ट्रक्चर होती है वो होती है सी एल एफ एफ। अब इसके अंदर लोन पेयर कितने होंगे, टोटल फाइव है और थ्री थ्री इसके अंदर सराउंडिंग एटम्स हैं, तो थ्री प्लस टू मीन्स टू इसके अंदर लोन पेयर होंगे और वो लोन पेयर कहाँ पे आएंगे, इक्विटोरियल पोजीशन पे। अब जब इसके अंदर अपन इसका पॉइंट ग्रुप निकालेंगे तो ये टी सेफ मॉलिक्यूल्स हो जाता है, टी सेफ मॉलिक्यूल। और जो टी सेफ मॉलिक्यूल होते हैं उनके लिए जो पॉइंट ग्रुप होता है जस्ट लाइक वाटर होता है, जस्ट लाइक वाटर। और वाटर का पॉइंट ग्रुप क्या होता है, सी टू we. ठीक है, अब वाटर का सी टू we होता है पॉइंट ग्रुप और इसके अंदर जो नंबर ऑफ इरिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन कितने होते हैं, जैसे आइडेंटिटी होगा, सी टू होगा, सिग्मा we और सिग्मा वी डैश, फोर है तो इधर भी क्या होंगे, फोर होंगे, E identity C two sigma V and sigma V dash. ठीक है, तो टोटल नंबर ऑफ रिप्रेजेंटेशन कितने हो गए, फोर हो गए। तो C two V and irreducible representation पूछा है तो इसके अंदर इरिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन कितने हो गए, फोर। तो अपना आंसर क्या हो जाएगा इसके अंदर, C two V and four. Answer क्या हो जाएगा, बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेट 2011 के अंदर आया हुआ है, the total number of metal metal bond in R U three C O twelve and C U sorry C O C O twelve, ठीक है, यहाँ पे फोर है और रेस्पेक्टिवली इज मीन्स ये जो दो कॉम्प्लेक्स अपने को योग दिए हुए हैं इनके अंदर अपने को मेटल मेटल बॉन्ड काउंट करने हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, फर्स्ट का काउंट करते हैं आंसर, जैसे R U three C O twelve. तो इसके अंदर जब मेटल मेटल बॉन्ड काउंट करेंगे तो सबसे पहले जो रूथीनियम है इसके अंदर जो वैलेंस सेल के अंदर जितने इलेक्ट्रॉन होंगे, means valence cell electron total, ठीक है, प्लस क्या हो जाएगा लिगेंड के electron, number of electron given by ligand plus क्या हो जाएगा मेटल मेटल बॉन्ड के electron, bond electron equals to two into sorry N into eighteen. ये एटीन क्या है, जो एटीन इलेक्ट्रॉन फॉलो करते हैं, और एन का मतलब जितने नंबर ऑफ मेटल्स होंगे वो अपने को यहाँ पे लिखने हैं। तो इसके अंदर जब काउंट करेंगे तो रूथीनियम है, रूथीनियम के वैलेंस सेल में इलेक्ट्रॉन होते हैं एट, तो एट इंटू थ्री प्लस लिगेंड कितने हैं ट्वेल्व है, और एक जो कार्बोनिल जो लिगेंड होता है वो एक होता है, वो ये न्यूट्रल लिगेंड होता है, तो ये एक लिगेंड होता है वो दो इलेक्ट्रॉन दे सकता है, तो टोटल ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन लिगेंड है, तो टू इंटू ट्वेल्व प्लस एक मेटल मेटल बॉन्ड के लिए दो इलेक्ट्रॉन काम में आते हैं, तो अपने को मेटल मेटल बॉन्ड काउंट करने हैं, तो two into X equals to eighteen into N क्या हो गया, number of metal, number of metal ruthenium कितनी है थ्री, तो थ्री, ठीक है, अब निकाल लेंगे twenty four, twenty four plus two X equals to fifty four, तो टू एक्स इक्वल्स टू क्या आ गया fifty four minus forty eight equals to six, तो एक्स इक्वल्स टू क्या आ गया two divide by three, means इसके अंदर जो मेटल मेटल बॉन्ड होंगे वो कितने होंगे, थ्री होंगे। अब थ्री अपना आंसर आ गया तो ये दो ऑप्शन तो क्या हो गए, कैंसिल हो गए, क्योंकि ए के अंदर अपना थ्री आया तो इसमें ए के अंदर थ्री है और बी के अंदर सिक्स है, और इसमें ए के अंदर थ्री है और एंड जो दूसरा जो कॉम्प्लेक्स है उसके अंदर फोर। तो अब अपन को सेकंड जो कॉम्प्लेक्स है उसका निकालेंगे, cobalt four CO की ट्वेल्व। ठीक है, सेम ऐसे ही निकालना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, कोबाल्ट के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होंगे वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन, वो तो कितने हो गए, नाइन इंटू फोर प्लस एक कार्बोनिल लिगेंड कितने इलेक्ट्रॉन देगा, दो, तो दो इंटू बारह प्लस एक मेटल मेटल बॉन्ड के अंदर फॉर्म होता है तो दो इलेक्ट्रॉन काम में आते हैं, तो नंबर ऑफ मेटल बॉन्ड अपने को पता नहीं है, निकालने हैं तो उनको क्या मानेंगे, एक्स, और तो दो इलेक्ट्रॉन काम में आते हैं तो टू एक्स इक्वल्स टू क्या हो गया, वही eighteen into number of metal, और मेटल कितनी है, फोर है कोबाल्ट, तो thirty six plus twenty four plus two x equals to seventy two, तो two x equals to seventy two minus zero और सिक्स, ठीक है, तो कितने बचे, ट्वेल्व, तो two x equals to twelve, तो एक्स इक्वल्स टू कितने आ गए, twelve divided by two equals to six, means इसके अंदर मेटल मेटल बॉन्ड कितने आए अपने, सिक्स। तो ऑप्शन देख लेंगे, देखो फर्स्ट ऑप्शन ही इसका आंसर हो गया कि three and six. Next question है गेट 2012 में आया हुआ क्वेश्चन है, the order of polarity of ammonia N F three and B F three. इनका पोलरिटी का ऑर्डर निकालना है। पोलरिटी का ऑर्डर निकालने के लिए अपने को डाइपोल मोमेंट निकालना आना चाहिए। तो डाइपोल मोमेंट निकालने के लिए सबसे पहले अपने को हाइब्रिडाइजेशन का पता होना चाहिए। तो आंसर देखिए इसका, एक है अमोनिया, एक है एन एफ थ्री, एक है बी एफ थ्री। तो सबसे पहले इनके अंदर हाइब्रिडाइजेशन देखेंगे। तो हाइब्रिडाइजेशन देखिए अमोनिया के अंदर सबसे पहले तो फाइव प्लस थ्री और इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं है तो डिवाइडेड बाई टू, फाइव क्या हो गया, इसके वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन हो गए, थ्री इसके सराउंडिंग जो सिंगल बॉन्डेड एटम्स होते हैं वो, तो कितने हो गए eight divided by two equals to क्या आएगा फोर। और इसमें देखिए वही फाइव प्लस थ्री प्लस जीरो, वही फाइव क्या हो गया वैलेंस सेल के electron, three single bonded atoms हैं जो सराउंडिंग एटम्स, चार्ज इसके ऊपर जीरो तो divided by two equals to eight by two equals to क्या हो गया फोर। तो इसमें भी अपना एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन आएगा और इसमें भी क्या आएगा एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन। इसमें देखिए इसके अंदर जो वैलेंस सेल के इलेक्ट्रॉन होते हैं बोरोन के वो कितने हो गए थ्री, और नेक्स्ट जो फ्लोरीन है अपने सिंगल बॉन्डेड एटम्स हैं वो कितने हैं थ्री प्लस जीरो, कोई चार्ज नहीं है तो डिवाइडेड बाई टू हो गया, तो six divided by two equals to three. तो इसके अंदर जो हाइब्रिडाइजेशन है वो क्या आ गया एस पी टू। मीन्स इसकी जो स्ट्रक्चर होगी वो ट्राइगोनल प्लेनर होगी। और इनकी स्ट्रक्चर क्या होगी, क्योंकि इसके अंदर एक एक लोन पेयर है इसलिए इसकी स्ट्रक्चर कैसी हो जाएगी, पायरामिडल। ठीक है, इसकी स्ट्रक्चर भी कैसी होगी, पायरामिडल। कैसे निकाला कि जो अपने पास जो फोर आया है, ये फोर और ये सराउंडिंग एटम्स को कंपेयर करते हैं, जितने सराउंडिंग एटम होते हैं और इसमें से इसको माइनस कर लेते हैं तो जितने भी बचता है उतने ही लोन पेयर इसके अंदर मिलते हैं अपने को। तो देखो सबसे पहले इनकी स्ट्रक्चर बनाते हैं, अमोनिया की बनाएंगे सबसे पहले। तो अमोनिया की पायरामिडल स्ट्रक्चर है, ये देखो पायरामिडल स्ट्रक्चर बनाई और ये इसका लोन पेयर। फिर अपन ने अपन को बनानी है एन एफ थ्री की, तो इसमें भी एक लोन पेयर प्रेजेंट है और ये फ्लोरीन, फ्लोरीन हो गया। और फिर नेक्स्ट अपने को जो स्ट्रक्चर बनानी है वो बी एफ थ्री की, और बी एफ थ्री की कैसी स्ट्रक्चर होती है, ट्राइगोनल प्लेनर। ठीक है, अब इनकी अपने को डायपोल मोमेंट को कंपेयर करना है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसकी देखते हैं। इसके अंदर देखिए ये दोनों जो एंगल है ये वन ट्वेंटी का एंगल है, तो इन दोनों का जो डायपोल मोमेंट का जो रिजल्टेंट मोमेंट आएगा वो कहाँ आएगा, यहाँ पे। ठीक है, और बोरोन और फ्लोरीन में से जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो फ्लोरीन की ज़्यादा होती है, तो जो डायपोल मोमेंट का जो एरो होगा वो इस तरफ होगा, ऐसे ही इसके अंदर भी इस तरफ होगा और इनका रिजल्टेंट किधर आएगा, इस साइड। ठीक है, तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट है वो ये है जो म्यू होगा, और इसका जो रिजल्ट, इसका जो म्यू है वो इधर होगा इस साइड में, तो दोनों एक दूसरे से क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो टोटल म्यू इक्वल्स टू क्या आ जाएगा इनके लिए, जीरो। जबकि इसमें देखिए नाइट्रोजन और हाइड्रोजन की जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अपन कंपेयर करते हैं तो नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है, जो डायपोल मोमेंट की जो डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, इस तरफ। ठीक है, सभी डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन क्या होगी, इस तरफ होगी, तो रिजल्टेंट जो डायपोल मोमेंट होगा वो अपना क्या होगा, इधर ही होगा, और क्या होगा, ज़्यादा होगा, क्योंकि ये ऐड हो जाएंगे सारे के सारे, तो रिजल्टेंट डायपोल मोमेंट क्या हो जाएगा, ऊपर की तरफ, और ये सारे के सारे ऐड हो जाएंगे तो ज़्यादा भी होगा। इसमें देखिए नाइट्रोजन और फ्लोरीन में से फ्लोरीन की अपने को पता है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होती है, तो जो डायपोल मोमेंट की जो डायरेक्शन होगी वो इस साइड होगी, इसमें भी इस साइड होगी और इसमें भी इस साइड होगी। लेकिन जो लोन पेयर है इसकी जो डायरेक्शन होगी इसके अंदर वो किधर होगी, ऊपर की साइड में। ठीक है, तो जो रिजल्टेंट होगा, क्योंकि ये थ्री एरोज हैं इधर की साइड में डायरेक्शन और ऊपर की तरफ एक है, तो टोटल जो रिजल्टेंट डायपोल मोमेंट होगा वो क्या होगा, कम होगा इसका। तो सबसे ज़्यादा डायपोल मोमेंट किसका हो गया, अमोनिया। नेक्स्ट किसका हो गया, एन एफ थ्री, और नेक्स्ट जो इसका तो डायपोल मोमेंट ही जीरो है तो क्या हो जाएगा, B F three. ठीक है, तो अपना ऑर्डर क्या हो गया, ammonia N F three B F three. तो देखिए इसमें ऐसा ऑर्डर दिख रहा है अपने को कोई, ये रहा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा अपना, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है गेट 2012 में आया हुआ है, the product from the following reaction. ये रिएक्शन है जिसके अंदर क्या हो रहा है, फोटोलाइसिस हो रहा है और ये कोई अपने को रिएक्टेंट दिया हुआ है, इससे अपने को प्रोडक्ट बनाना है और प्रोडक्ट के अंदर अपने को चार ऑप्शन दिए। अब ये क्वेश्चन बहुत देखने में बहुत, बहुत ही कठिन लग रहा होगा, लेकिन बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। तो इसको देखिए, ये सबसे पहले क्या है, अपने को पहचानना है कि इसके अंदर ग्रुप्स क्या है। तो देखिए नाइट्रोसो ग्रुप है इसके अंदर, सॉरी नाइट्राइट ग्रुप है। जो ये जो नाइट्राइट ग्रुप होता है ये, और इसके अंदर बाद में देखो alpha beta gamma delta position पे एक ये ये ग्रुप है सी एस थ्री, और alpha beta gamma delta position पे एक ही सी एस थ्री ग्रुप है। इसका मतलब ये बार्टन रिएक्शन है। कौन सी रिएक्शन है, बार्टन। तो सबसे पहले अपने को बार्टन रिएक्शन के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। तो बार्टन रिएक्शन होती क्या है, तो देखिए it involves, it involves the photolysis of, photolysis of an alkyl nitrite to form nitroso alcohol. और यहाँ पे क्या होता है कि इसमें जो डेल्टा कार्बन होता है उससे हाइड्रोजन ट्रांसफर होता है। ओके, तो नेक्स्ट देखो इसके अंदर मान लीजिए अपन एक रिएक्टेंट लेते हैं, ये एल्किल नाइट्राइट लिया है। इसके अंदर देखिए अल्फा बीटा गामा और डेल्टा। तो डेल्टा पोजीशन पे इसमें दो हाइड्रोजन है अपने पास में, एक ये रहा और एक ये रहा। तो सबसे पहले जब भी फोटोलाइसिस होता है तो यहाँ पे इन दोनों के बीच से एक बॉन्ड और ये फ्री रेडिकल बनता है जिसमें से एनओ रेडिकल बाहर निकलता है। और ये देखिए आगे ये आर ऑक्सीजन रेडिकल बनेगा और यहाँ पे वही अपने पास में दो हाइड्रोजन्स हैं। तो डेल्टा, मैंने कहा डेल्टा जो कार्बन होता है उसी से हाइड्रोजन ट्रांसफर होता है। तो यहाँ से ये रेडिकल बनेगा और यहाँ से ये रेडिकल, और जो ये हाइड्रोजन रेडिकल बनेगा ये इस ऑक्सीजन रेडिकल से ऐड हो जाएगा। तो देखिए ये ओ एच हो गया और यहाँ पे क्या जनरेट हो गया, रेडिकल। अब इस रेडिकल की, ये रेडिकल जो होगा वो ये एनओ रेडिकल से रिएक्शन करेगा और यहाँ पे एनओ रेडिकल ऐड हो जाएगा, O H R N double bond O, ठीक है, इस डेल्टा कार्बन से ऐड हो गया। अब भी अपने पास में यहाँ पे एक हाइड्रोजन बचा हुआ है, तो ये जो हाइड्रोजन है यहाँ से क्या हो सकता है, या इसमें टोटोमराइजेशन हो सकता है। तो ये हाइड्रोजन यहाँ और यहाँ से ये बॉन्ड यहाँ, तो क्या होगा, ऑक्सीजन से हाइड्रोजन ऐड हो जाएगा, जैसे कीटो फॉर्म इनोल फॉर्म में चेंज होती है उसी तरीके से एन ओ एच, तो ये अपना प्रोडक्ट बन गया। ठीक है, ये भी क्या है, प्रोडक्ट। यदि अपने को रिएक्शन के अंदर ये प्रोडक्ट नहीं दिया हुआ है तो अपने को ये प्रोडक्ट सर्च करना है। ठीक है, तो इसमें देखिए सबसे पहले तो स्ट्रिक्टली जो अप्रोचेबल होगा वही उसी कार्बन पे क्या होगा, डेल्टा हाइड्रोजन वो ट्रांसफर होगा। तो ये अल्फा बीटा गामा डेल्टा एक बॉन्ड ये है और एक अल्फा बीटा गामा डेल्टा एक है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले ये वाला कार्बन सब, ये वाला कार्बन इसमें फ्री है, इसमें भी ये वाला कार्बन से यहाँ पे रिएक्शन दिखा रखी है इसने, जबकि स्ट्रिक्टली अप्रोचेबल कौन सा कार्बन है, ये वाला। ठीक है, तो इसके ऊपर अपने को एन ओ एच होना चाहिए। तो देखो इसमें ये वाला जो कार्बन है इसके ऊपर एन ओ एच है और ये ओ एन ओ जो ग्रुप था वहाँ पे उसका ओ एच के अंदर चेंज हो गया और यहाँ पे क्या बने, नाइट्रोसो एल्कोहल। ठीक है, तो ये क्या हो गया अपना आंसर। तो बार्टन रिएक्शन थी, बस देखना क्या है, डेल्टा हाइड्रोजन पे, अ, हाइड्रोजन ट्रांसफर होगा तो इसमें डेल्टा हाइड्रोजन कौन सा स्ट्रिक्टली अप्रोचेबल है वो देखना है बस। ओके, तो आंसर क्या हो गया, ए।